तो गाइस यार आज बहुत ज़्यादा बड़ी दिक्कत हो चुकी है। मेरी गर्लफ्रेंड ने मुझसे ब्रेकअप कर लिया और मुझे बताया भी नहीं क्यों ब्रेकअप किया। ये रही मेरी गर्लफ्रेंड। अरे तुमने ये क्या किया?
अरे वाह, तुम सब तो बहुत ही ज़्यादा strong हो। अरे गोकू, तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो?
अरे वो सब छोड़ो, तुम मुझे बताओ कि तुमने मेरे साथ ब्रेकअप क्यों किया? ऐसा नहीं हो सकता, तुम तो मेरी गर्लफ्रेंड हो।
अरे गोकू, मैं तुम्हें कैसे बताऊँ?
अरे मुँह से बताओ, मुझे बताओ। फालतू में मेरे साथ ब्रेकअप कर लिया।
अच्छा ठीक है गोकू, तुम रो मत, मैं तुम्हें बता देती हूँ। मैंने तुम्हारे साथ ब्रेकअप इसलिए किया क्योंकि तुम बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो। मुझे हमेशा से एक पावरफुल बॉयफ्रेंड चाहिए था। मैंने सोचा था तुम कभी ना कभी तो पावरफुल बन जाओगे, पर तुम तो कमज़ोर के कमज़ोर ही रह गए। यहाँ पर देखो, ये वेजिटा कितना ज़्यादा पावरफुल है, ये अंकल कितने ज़्यादा strong है, और उसकी तो पूछो मत, वो तो बहुत अच्छा है।
अरे मैं पूरी की पूरी कोशिश तो कर रहा हूँ एक खतरनाक गोकू बनने की, पर ये लोग सही में बहुत ही खतरनाक हैं।
तो तुम समझ गए ना, इसलिए मैंने तुम्हारे साथ ब्रेकअप किया है क्योंकि तुम बहुत ही कमज़ोर हो।
अरे मुझे एक चांस और दो, इस बार मैं पक्का खतरनाक गोकू बनकर दिखाऊँगा।
अबे आइसक्रीम की डंडी, तुझे समझ नहीं आता, लड़की ने बोल दिया ना तू बहुत ही कमज़ोर है और मैं बहुत पावरफुल, ये मेरी गर्लफ्रेंड बनेगी।
अरे बेटा मैं इन सबसे पावरफुल हूँ, ये तो सिर्फ़ मेरी गर्लफ्रेंड बनेगी।
तो मैं क्या यहाँ पर घूमने आया हूँ? मेरी बात सुनो लड़की, मैं इन सबसे ज़्यादा पावरफुल हूँ। मेरा नाम है वेजिटा और मैं खाता हूँ बहुत सारी वेजिटेबल।
तुमने देखा ये लोग कितने ज़्यादा खतरनाक है और तुम बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो। सॉरी गोकू, तुम यहाँ से चले जाओ, मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड नहीं बनने वाली।
मेरी बात सुनो, अगर मैं एक खतरनाक सा गोकू बन जाऊँ तो क्या होगा? मैं इन तीनों से बहुत ही ज़्यादा पावरफुल बनकर दिखाऊँगा। अभी मैं बहुत ही कमज़ोर हूँ, पर मैं एक पावरफुल और strong गोकू बन सकता हूँ।
मुझे नहीं लगता ऐसा हो सकता है।
अरे सही कहा।
मुझे भी नहीं लगता ऐसा हो सकता है। गोकू, तुम इनसे खतरनाक कभी नहीं बन पाओगे, पर फिर भी मैं तुम्हें एक चांस देती हूँ। अगर तुम इन तीनों से खतरनाक बन गए और दुनिया के सबसे खतरनाक इंसान बन गए तो मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनूँगी और तुमसे शादी भी करूँगी।
क्या गर्लफ्रेंड भी बनोगी और शादी भी करोगी? ये तो बहुत ही ज़्यादा खतरनाक है। तुम इधर ही रुको, मैं दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बनकर रहूँगा। तो गाइस अब बहुत ही हो गया, मैं बहुत ही टाइम से एक कमज़ोर सा गोकू, पर गाइस अब टाइम आ चुका है दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बनने का।
बच्चे, मुझे पता चला है तुम बनना चाहते हो दुनिया के सबसे खतरनाक गोकू। उसमें तुम्हारी मदद करने वाली है ये एनर्जी ड्रिंक जिसका नाम है स्टिंग। इस स्टिंग एनर्जी ड्रिंक को पीने के बाद तुम अपग्रेड हो सकते हो। ये बहुत खतरनाक है।
अरे अंकल, फिर वेट किसका है? जल्दी मुझे दे दो ताकि मैं इसको पीकर अपग्रेड हो सकूँ।
बच्चे, अगर तुम्हें ये एनर्जी ड्रिंक पीनी है तो तुम्हें एक अच्छा काम करना पड़ेगा।
क्या अच्छा काम? अरे अभी कौन सा अच्छा काम करूँ? अरे मुझे दे दो, मैं बाद में कर लूँगा।
नहीं नहीं बच्चे, अभी करना पड़ेगा।
अरे मेरी बात सुनो, मेरी मदद करो, मेरा कुत्ता पानी में चला गया और और वो समुंदर में बहता जा रहा है। मदद करो, मदद करो।
क्या आपका कुत्ता पानी में गया?
अरे बच्चे, यही चांस अच्छा काम करने का, जाओ कुत्ते को बचा लो।
अरे नहीं नहीं नहीं, मुझे कुत्तों से बहुत डर लगता है।
बच्चे, अगर तुम्हें ये स्टिंग एनर्जी ड्रिंक चाहिए तो उस कुत्ते को तुम्हें बचाना पड़ेगा।
हाँ, ये तो बहुत ही खतरनाक होने वाला है, मुझे कुत्तों से बहुत डर लगता है। पर गाइस अगर हमें ये एनर्जी ड्रिंक पीनी है तो हमें इनके कुत्तों को बचाने पड़ेगा जो कि समुंदर में जा चुका है। समुंदर में अपने कुत्ते को कौन लेके जाता है, पर हमें इसको बचाना तो पड़ेगा। चलो फटाफट से बचाते हैं। कुत्ते मैं आ रहा हूँ।
टॉमी, टॉमी हम तुम्हें बचाने आ रहे हैं।
अरे आप कहाँ जा रहे हो, मुझे ही बचाना पड़ेगा। रुक जा रुक जा। अरे ये तो पानी में बहता जा रहा है, मुझे इसको पकड़ना पड़ेगा। आजा कुत्ते मेरे साथ, मैं तुझे बचा कर रहूँगा। टॉमी है, मुझे डर लग रहा है, ये तो मुझे काट लेगा, पर मुझे इसको बचाना पड़ेगा। चल मेरे साथ, चल मेरे साथ। तो गाइस सर अभी हमने इस कुत्ते को पकड़ लिया है, इसको फटाफट से बाहर लेके चलते हैं।
टॉमी, टॉमी बाहर आ जाओ, बाहर आ जाओ।
अरे अंकल आ रहा है आपका टॉमी। और गाइस सर आप देख सकते हो हमने इस कुत्ते को बचा लिया, मुझे इसको दूर रखना पड़ेगा, मुझे बहुत ही डर लगता है इससे।
अरे तुमने टॉमी को बचा लिया, तुमने टॉमी को बचा लिया।
और गाइस सर आप देख सकते हो इस टॉमी को हमने बचा लिया है।
अरे टॉमी चलो भैया को थैंक यू बोलो चाट कर।
नहीं नहीं नहीं, मुझे चाटना मत, ठीक है ठीक है, थैंक यू थैंक यू.
बहुत बढ़िया गोकू, तुमने टॉमी को बचाकर एक अच्छा काम कर लिया। इसका मतलब ये स्टिंग एनर्जी ड्रिंक तुम्हारी हुई।
क्या सही में? तो गाइस अभी आप देख सकते हो टॉमी को बचाने से हमें यहाँ पर एक बढ़िया सी स्टिंग एनर्जी ड्रिंक मिल चुकी है। इसको पीने से मैं अपग्रेड होने वाला हूँ और उसके बाद मेरी गर्लफ्रेंड बनेगी। फटाफट से इसको पी लेते हैं। अब कब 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 कब। और गाइस आप देख सकते हो मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से गोकू में। ये स्टिंग एनर्जी ड्रिंक तो बहुत ही ज्यादा खतरनाक थी।
गोकू मेरी बात सुनो, इस एनर्जी ड्रिंक को पीने के बाद तुम लेवल टू के गोकू बन चुके हो, पर अगर तुम्हें लेवल 9999 का बनना है तो तुम्हें और भी एनर्जी ड्रिंक पीनी पड़ेगी।
हाँ आपने बिल्कुल सही कहा, मुझे दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बनना है, उसके लिए मैं और भी एनर्जी ड्रिंक पीने वाला हूँ। तो गाइस सर यहाँ पर मैं एक बढ़िया सा गोकू तो बन चुका हूँ, पर हमें दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बनना है अगर मुझे अपनी गर्लफ्रेंड से शादी करनी है तो। तो फटाफट से चलते हैं और भी स्टिंग एनर्जी ड्रिंक पीते हैं ताकि हम अपग्रेड हो सके दुनिया के सबसे खतरनाक गोकू में। तो गाइस सर अभी हम लोग आ चुके हैं एक खतरनाक से चैलेंज में, जिसको कंप्लीट करने पर हमें मिलने वाली है स्टिंग एनर्जी ड्रिंक।
आओ बच्चे आओ, तुम्हारा स्वागत है लॉस सैंटोस के सबसे खतरनाक चैलेंज में। उससे पहले कि चैलेंज शुरू हो तुम्हें मुझे बताना पड़ेगा कि तुम अपग्रेड क्यों होना चाहते हो गोकू।
अंकल मेरी बात सुनो, मुझे अपग्रेड इसलिए होना है ताकि मैं दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बन सकूं और अपनी गर्लफ्रेंड के साथ शादी कर सकूं। अगर मैं अपग्रेड नहीं हो पाया तो मेरी गर्लफ्रेंड भी नहीं रहेगी और मेरी कभी शादी भी नहीं होने वाली।
इसका मतलब तुम्हें तो बहुत ज्यादा गुड लक की जरूरत है।
हाँ मुझे बहुत ही ज्यादा गुड लक की जरूरत है। तो गाइस जल्दी जल्दी comment कर दो गुड लक गोकू। अगर आप चाहते हो मैं दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बन जाऊं और मेरी शादी हो सके तो गुड लक गोकू comment करना बिल्कुल मत भूलना। अंकल मैं चैलेंज करने के लिए बिल्कुल तैयार हूं, बताओ मुझे क्या करना है।
बच्चे उससे पहले मुझे बाकी के कंटेस्टेंट को बुलाने दो। जल्दी जल्दी सब आ जाओ, सब के सब चैलेंज में मरेंगे और सिर्फ एक होगा अपग्रेड। सोनिक, गोकू और वेनम, तुम तीनों के तीनों इस चैलेंज में पार्टिसिपेट करने वाले हो। क्या तुम तैयार हो?
मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ।
मैं भी तैयार हूँ।
वेनम हमेशा तैयार रहता है।
तो जैसा कि तुमको पता है, इस चैलेंज में जो भी जीतेगा उसको मिलने वाली है स्टिंग एनर्जी ड्रिंक। जो भी इसको पिएगा हो जाएगा अपग्रेड।
अरे पर ये तो बताओ चैलेंज क्या है? ये तो मैं ही भी कर रहूँगा।
तो मैं क्या यहाँ पर घूमने आया हूँ? मैं पीऊंगा।
अरे घूमने तो मैं भी नहीं आया, मैं तो इसको पीकर अपग्रेड होने वाला हूँ।
तो मैं बताता हूँ तुमको इस चैलेंज में करना क्या है। ये जो स्विमिंग पूल है, तुम्हें इसके अंदर जंप करना पड़ेगा पचास हजार फीट की ऊंचाई से, और तुम्हें पचास हजार फीट की ऊंचाई पर लेकर जाएगा ये हेलीकॉप्टर। इसके अंदर से तुम्हें जंप करना होगा। सबसे पहले कौन जाएगा?
अरे ये तो बहुत ही खतरनाक है, ऊपर से कूदना पड़ेगा, मुझे डर लग रहा है।
डरो मत सोनिक, सबसे पहले तुम जाओगे।
क्या, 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 क्या? मैं, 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 मैं नहीं जा सकता।
अरे जाओ जाओ सोनिक, कुछ नहीं होने वाला।
अरे मुझे डर लग रहा है, पर जाना तो पड़ेगा। मुझे वो स्टिंग एनर्जी ड्रिंक पीनी है। चलो फटाफट से हेलीकॉप्टर में चढ़ जाते।
तो गाइस अभी आप देख सकते हो इस चैलेंज को सबसे पहले करने जा रहा है सोनिक। देखते हैं ये क्या करने वाला है, क्या ये स्विमिंग पूल में लैंड कर पाएगा? आपको क्या लगता है? फटाफट से comment करके बता दो, जल्दी comment करके बताओ, वैनम, सोनिक या फिर गोकू, इन तीनों में से कौन जाने वाला है स्विमिंग पूल में और कौन जाने वाला है स्विमिंग पूल से बाहर?
अरे मुझे तो बहुत डर लग रहा है, इधर से ही कूद जाऊं क्या?
नहीं नहीं नहीं, पचास हजार फीट ऊपर जाना पड़ेगा।
पचास हजार? मुझे तो पचास हजार तक गिनती भी नहीं आती। मुझे बचाओ, बचाओ, तैयार हो जाओ, मैं कूदने वाला हूँ। बचाओ मुझे, बचाओ, अरे मुझे बचाओ।
और गाइस आप देख सकते हो सोनिक ने जंप लगा दिया। क्या ये लैंड कर पाएगा स्विमिंग पूल में? ये तो स्विमिंग पूल की तरफ आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है, और ये कहां जा रहा है?
बचाओ! अरे ये कहाँ गया मैं?
अरे ये क्या, ये कौन से स्विमिंग पूल में चले गए? इस वाले में आना था।
अरे मैं, अरे आपने तो बोला था स्विमिंग पूल में, कौन से में थोड़ा बताया था।
नहीं नहीं नहीं, मैंने बताया था।
हाँ हाँ सही बात है, बताया था बताया था, तुमने गलत किया।
अरे चलो मैं जिंदा तो बच गया, मैं वापस जाना चाहूंगा।
चल निकल यहाँ से।
बच्चों चुपचाप बैठ जाओ, मेरी बारी आ चुकी है और मैं इस चैलेंज को कंप्लीट करके दिखाऊंगा। सोनिक की तरह नहीं, छोटे स्विमिंग पूल में मैं जाऊंगा बड़े स्विमिंग पूल में और ये पूरा का पूरा चैलेंज कंप्लीट करके दिखाऊंगा।
तो गाइस सर अभी इस खतरनाक से वैनम की बारी आ चुकी है। आपको क्या लगता है इसके साथ क्या होने वाला है? क्या ये जाएगा पूल में या फिर बाहर? फटाफट से comment करके बता दो। और इसको भी पचास हजार फीट ऊपर जाना पड़ेगा। जब तक ये ऊपर जा रहा है आप फटाफट से वीडियो को लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो और comment में गुड लक गोकू लिखना बिल्कुल मत भूलना।
सबके सब हट जाओ, मैं कूदने वाला हूँ, मैं जाऊंगा स्विमिंग पूल में, सबके सब हट जाओ।
और गाइस आप देख सकते हो ये वेनम कूद चुका है हेलीकॉप्टर से, पानी की तरफ फुल स्पीड में आ रहा है। क्या ये लैंड कर पाएगा? और ये क्या हो गया?
ये कैसे हो सकता है?
वेनम भी होता है डिस्क्वालीफाई। अब बारी गोकू की, देखते हैं ये क्या करता है।
तो गाइस सोनिक और वेनम दोनों के दोनों फेल हो चुके हैं, मतलब ये चैलेंज सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है, पर हमें कैसे भी करके कंप्लीट तो करना ही पड़ेगा क्योंकि हमें वो स्टिंग एनर्जी ड्रिंक कैसे भी करके पीनी है और अपग्रेड होना है दुनिया के सबसे खतरनाक गोकू में। तो फटाफट से चलते हैं हेलीकॉप्टर में बैठ जाते हैं और इस चैलेंज को कंप्लीट करते हैं। तो गाइस इस हेलीकॉप्टर को हम लेकर जाने वाले पचास हजार फीट ऊपर और गाइस ये आखिरी मौका होने वाला है, जल्दी जल्दी लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर दो और comment में गुड लक गोकू comment कर दो। आपके गुड लक comment करने से ही जंप कर पाऊंगा स्विमिंग पूल के अंदर और लाइक और सब्सक्राइब करना तो बहुत ही जरूरी है, उससे हमारे चांसेस और भी ज्यादा बढ़ने वाले हैं। तो फटाफट से हेलीकॉप्टर को लेकर जाते हैं ऊपर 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 और मैं आसमान में बहुत ही ज्यादा ऊपर पहुंच चुका हूं। पचास हजार फीट यहाँ पर कंप्लीट होने वाले हैं। नीचे बहुत ही खतरनाक दिख रहा है, यहाँ से कर लेते हैं जंप। और गाइस आप देख सकते हो मैं हेलीकॉप्टर से गिर चुका हूं, मुझे बचाओ मुझे बचाओ, मुझे बहुत डर लग रहा है। सामने स्विमिंग पूल है, हमें उसके अंदर कैसे भी करके जाना पड़ेगा। और गाइस आप देख सकते हो बढ़िया सी लैंडिंग हमने यहाँ पर कर ली है।
ये कैसे हो सकता है? आज तक कोई नहीं कर पाया, गोकू ने कर दिखाया।
और गाइस आप देख सकते हो मैंने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया, पचास हजार फीट से जंप कर लिया इस स्विमिंग पूल में।
बहुत बढ़िया गोकू, मैंने नहीं सोचा था तुम ये कर पाओगे, पर तुमने कर दिखाया। तुम बनते हो इस चैलेंज के विजेता और ये स्टिंग एनर्जी ड्रिंक तुम्हारी हुई।
तो गाइस हमने इस चैलेंज को कंप्लीट कर दिया इतनी बढ़िया लैंडिंग करके और साथ में हमें ये स्टिंग भी मिल चुकी है। इसको फटाफट से पीते हैं और हो जाते हैं अपग्रेड खतरनाक से गोकू में। जल्दी से जल्दी हमें दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बनना है ताकि मैं शादी कर सकूं, पर अभी फिलहाल इसको पी लेते हैं। अब कब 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 कब। और गाइस आप देख सकते हो मैं यहाँ पर अपग्रेड हो चुका हूँ एक खतरनाक से गोकू में। मेरी पूंछ पता नहीं क्यों गई, पर गाइस मैं यहाँ पर एक सही में बहुत ही ज्यादा पावरफुल और strong गोकू बन चुका हूं।
वाह गोकू, तुम तो सही में बहुत ही खतरनाक हो गए।
मैं यहाँ पर खतरनाक हो चुका हूँ, पर गाइस टाइम बहुत ही कम है, हमें अपनी गर्लफ्रेंड के साथ शादी करनी है, तो जल्दी जल्दी चलते हैं और भी अपग्रेड होते हैं।
गोकू तुम आ गए, मुझे तुम्हारी मदद की जरूरत है, मेरी बात सुनो।
अरे ऐसा क्या हो गया आयरन मैन?
कुछ खतरनाक एलियंस ने मेरी गाड़ी चुरा ली है, वो पूरी की पूरी दुनिया में सिर्फ एक ही है और मुझे वो कैसे भी करके वापस चाहिए।
अरे पर तुम तो एक खतरनाक आयरन मैन हो, तुमने उनको रोका क्यों नहीं?
वो लोग मुझसे भी खतरनाक हैं, मैं उन्हें नहीं रोक सकता, सिर्फ तुम रोक सकते हो। अगर तुम उन्हें रोककर मेरी गाड़ी वापस लाओगे तो मैं तुम्हें दूंगा स्टिंग एनर्जी ड्रिंक।
क्या स्टिंग एनर्जी ड्रिंक? अरे वही तो मुझे चाहिए अपग्रेड होने के लिए, पर वो लोग बहुत खतरनाक हैं, मैं उनसे कैसे लड़ूंगा?
मेरी बात सुनो गोकू, तुम्हें उनसे लड़ना ही पड़ेगा। याद रखो तुम्हें अपग्रेड होना है। तुम्हारी बात सही है आयरन मैन, मुझे अपग्रेड होना है, उसके लिए मुझे चाहिए स्टिंग एनर्जी ड्रिंक। तो गाइस मुझे कैसे भी करके आयरन मैन की गाड़ी वापस लानी पड़ेगी उन खतरनाक से एलियन से। जल्दी आयरन मैन मुझे एड्रेस दे तो मैं तुम्हारी गाड़ी ला कर देता हूँ। उन एलियंस को मैं बिल्कुल नहीं छोड़ने वाला, मुझे उनसे कैसे भी करके आयरन मैन की गाड़ी लानी पड़ेगी। गोकू से कोई नहीं बचने वाला, मेरी पावर्स यहाँ पर बहुत खतरनाक है, मैं सबको खत्म कर दूंगा। तो गाइस अभी हम उन एलियंस के बेस पर आ चुके हैं। इन लोगों का बेस बिल्कुल आसमान की ऊंचाइयों पर है, आप देख सकते हो एकदम यूएफओ शिप जैसा लग रहा है। मुझे इसके ऊपर जल्दी से चढ़ जाना चाहिए और मुझे आयरन मैन की गाड़ी चुरानी पड़ेगी, उसकी गाड़ी यहीं पर होनी चाहिए। और यहाँ पर तो ये एलियंस खड़े, मैं कहां से अंदर घुसूं, ये तो बहुत ही ज्यादा मुश्किल होने वाला है। पर गाइस हमें वो स्टिंग एनर्जी ड्रिंक चाहिए तो करना ही तो पड़ेगा ही। आप देख सकते हो यहाँ पर एलियन गार्ड्स है जो कि इस बेस की रक्षा कर रहे हैं, पर अभी फिलहाल हम लोग यहाँ पर अंदर घुस चुके हैं और हमें सबको मारकर उस गाड़ी को चुराना पड़ेगा। तो जल्दी से शुरू करते हैं इन एलियंस को मारना।
हमारी शिप पे बिल्ली, ये कैसे हो सकता है? कहाँ है बिल्ली, कहाँ है, कहाँ है?
तो गाइस अभी हमें चुपचाप से जाना पड़ेगा और इस एलियन को मारना पड़ेगा। मैंने इसको डिस्ट्रैक्ट कर दिया बिल्ली से और मैं इसे नहीं छोड़ने वाला। ये ले। और गाइस आप देख सकते हो इस एलियन को मैंने यहाँ पर मार दिया है और ढूंढ बिल्ली। तो गाइस अभी मैंने यहाँ पर सिर्फ एक ही एलियन को मारा है। अब इस शिप के ऊपर बहुत सारे एलियंस हैं, मुझे उन सबको खत्म करना पड़ेगा। तो गाइस अभी सेकंड की बारी आ चुकी है, चुपचाप से इसके पीछे पीछे जाएंगे और इसको ठप्पे करने वाले। ये ले। और गाइस आप देख सकते हो इसको भी मैंने यहाँ पर मार दिया है। और गाइस आप देख सकते हो मुझे वो गाड़ी मिल चुकी है, वो तो बिल्कुल मेरे सामने खड़ी है। ये खतरनाक सी ड्रैगन बॉल जी वाली गाड़ी जो कि आयरन मैन की है। ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक कार है, मुझे इस कार को कैसे भी करके चुराना पड़ेगा। ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक लग रही है। टाइम हमारे पास बहुत ही ज्यादा कम है, सारे के सारे एलियंस को खत्म करते हैं और जल्दी से उस गाड़ी को चुराते हैं। ये ले, मैं इसको बिल्कुल नहीं छोड़ूंगा, इसको भी हमने मार दिया। तो गाइस सर अभी आप देख सकते हो हम लोग इस गाड़ी के पास आ चुके हैं और ये गाड़ी पास से तो और भी ज्यादा खतरनाक लग रही है। ऊपर से ड्रैगन आ रहा है, बीच में मिनी गोकू है और नीचे बहुत ही ज्यादा खतरनाक गाड़ी। ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक कार है, मुझे इसको जल्दी से यहाँ से लेकर आयरन मैन के पास जाना पड़ेगा। आयरन मैन तो खुश होकर मुझे बहुत सारे स्टिंग देगा।
इतनी जल्दी कैसे बच्चे, अभी हम बाकी है।
मेरी बात सुनो, मेरी बात सुनो अंकल, मेरी बात सुनो।
तुम्हारी बात कोई नहीं सुनने वाला, हमारी गाड़ी चुराओगे।
अरे नहीं नहीं, ये आपकी गाड़ी नहीं है, ये आयरन मैन की गाड़ी है। आपको कोई गलत फहमी होगी, आपकी और कोई गाड़ी होगी।
नहीं नहीं नहीं, ये गाड़ी हमारी है, हम तुम्हें इसको नहीं लेकर जाने देंगे।
अच्छा तो आप मुझे ये गाड़ी नहीं लेकर जाने दोगे, अभी बताता हूँ। तो गाइस अभी लगता है मुझे इन सबको मारना ही पड़ेगा। पहले मैंने सोचा चुपचाप से इस गाड़ी को ले जाऊंगा, पर ये लोग मानते कहां पर है। इन सभी को एक ही सेकंड में हमने यहाँ पर जलाकर राख कर दिया है। हमारी पावर्स यहाँ पर बहुत ही ज्यादा खतरनाक है और आप देख सकते हो सारे के सारे एलियंस को हमने खत्म कर दिया एक ही बाड़ी में। आ जाओ आ जाओ, रोको रोको, मुझे कौन रोकेगा? यहाँ पर तो कोई भी मुझे रोकने वाला नहीं बचा। फटाफट से आयरन मैन की गाड़ी को लेकर यहां से निकल लेते हैं। ये खतरनाक सी ड्रैगन बॉल जी की गाड़ी, इसको लेकर चलते हैं आयरन मैन के पास। और गाइस उसके बाद हमें मिलने वाली है स्टिंग एनर्जी ड्रिंक, जिसको पीने से मैं अपग्रेड होने वाला हूं एक खतरनाक से गोकू में। लेट्स गो, इस गाड़ी को लेकर चलते हैं। तो गाइस अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो क्या कर रहे हो, जल्दी जल्दी लाइक कर दो और सब्सक्राइब कर दो चैनल को। और हम इस गाड़ी को लेकर चलते हैं आयरन मैन के पास। आयरन मैन, आयरन मैन, मैं तुम्हारी गाड़ी लेके आ गया।
अरे ये क्या, ये कैसे हो सकता है? तुम तो सच में ले आए उन एलियंस को मार के।
हाँ तुमने जैसा बोला था। अरे सो क्यों क्या, उठ जाओ उठ जाओ, मैं तुम्हारी गाड़ी लेकर आ चुका हूँ।
अरे ये तो बहुत ही खतरनाक है, मैंने नहीं सोचा था तुम जिंदा वापस आओगे।
अरे क्या तुझे लगा था मैं मर जाऊंगा?
मुझे तो यही लगा था, पर कोई बात नहीं, अभी तुम आ चुके हो।
अरे तो इसका मतलब जल्दी से मुझे स्टिंग दे दो।
अरे तुम्हारी स्टिंग बिल्कुल तैयार है, तुम जल्दी जल्दी पीकर अपग्रेड हो जाओ।
तो गाइस आयरन मैन तो जा चुका है, अब हमारी बारी आ चुकी है स्टिंग पीने की। इसको पीते हैं और हो जाते हैं अपग्रेड एक खतरनाक से गोकू में। ये कितनी ज्यादा बढ़िया लग रही है, फटाफट से इसको पी लेते हैं। अब कब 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 कब। और गाइस आप देख सकते हो इस स्टिंग एनर्जी ड्रिंक को पीने के बाद मैं यहाँ पर एक खतरनाक से गोकू में अपग्रेड हो चुका हूँ। ये मेरे बाल तो देखो, मेरे कपड़े तो देखो, मैं यहाँ पर सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक गोकू बन चुका हूँ। मेरी पावर्स यहाँ पर बहुत ही ज्यादा बढ़ती जा रही है, मैं सही में बहुत ही बढ़िया गोकू बनता जा रहा हूँ। पर गाइस आपको याद है हमें क्या बनना है? दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू। जब तक हम दुनिया के सबसे खतरनाक गोकू नहीं बन जाते, मैं यहाँ पर रुकने नहीं वाला। तो क्या आपको लगता है ये दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू है? जल्दी जल्दी comment करके बताओ। मुझे नहीं लगता ये दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू है। तो जल्दी चलते हैं और अपग्रेड होते हैं दुनिया के सबसे पावरफुल strong गोकू में।
ओए तुम्हारा स्वागत है इस खतरनाक से चैलेंज में। इस चैलेंज में तुम्हें मिलने वाली है भर भर के स्टिंग एनर्जी ड्रिंक, पर तुम इसको कंप्लीट कर पाओगे तभी मिलेगी।
चैलेंज तो मैं कंप्लीट कर कर रहूंगा, पर करना क्या है ये तो बताओ।
ओए अभी बताता हूँ। स्टिंग को पीने के लिए तुम्हें ये पूरा का पूरा रैंप कंप्लीट करना पड़ेगा। बीच में आने वाले बहुत सारे ऑब्स्टिकल्स, सारे ऑब्स्टिकल्स को क्रॉस करते करते तुम्हें फिनिशिंग लाइन पर पहुंचना पड़ेगा।
एक बार भी तुम नीचे गिर गए तो तुम हो जाओगे डिस्क्वालीफाई और तुम्हें एक मौका नहीं मिलने वाला, सीधा डिस्क्वालीफाई।
तो गाइस अभी मैंने ये पूरा का पूरा चैलेंज समझ लिया है और ये सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक होने वाला है। पर गाइस ये आखिरी चैलेंज होने वाला है, एक बार मुझे ये स्टिंग मिल जाए तो गाइस इसको पूरी की पूरी मैं पीकर दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बनने वाला हूं। तो फटाफट से यहाँ पर अपन सेलेक्ट कर लेते कौन सी बाइक पे जाया जाए। ये मेरी फेवरेट कलर है तो फटाफट से इस पर बैठ जाते हैं और इस बाइक पर निकल जाते हैं पूरे के पूरे चैलेंज को कंप्लीट करने के लिए। हमें ये चैलेंज बिना गिरे बिना कुछ भी करे कंप्लीट करना पड़ेगा, सारे के सारे ऑब्स्टिकल से बचते बचाते। और एक बार हमने इसको कंप्लीट कर लिया तो मैं दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बनने वाला हूं। और गाइस हमारी फिर से गर्लफ्रेंड बन जाएगी और हमारी शादी भी होने वाली है। तो फटाफट से फुल स्पीड में अपनी बाइक को भगाते भगाते लेकर जाते हैं फिनिशिंग लाइन पर और हमने पहला ऑब्स्टिकल तो कंप्लीट कर लिया। पर गाइस आगे जाते जाते ये चैलेंज और भी ज्यादा मुश्किल होने वाला है। तो यहां से इस फैन से हमें बचना पड़ेगा। बच गया बच गया बच गया, थोड़ा सा क्रैश हुआ पर हम यहाँ पर बच चुके हैं। सारी फुटबॉल्स को उड़ाते उड़ाते हम जाएंगे यहां से बचते बचाते। फुटबॉल्स मेरे पीछे आ रही है और यहां पर मेरी स्पीड स्लो हो चुकी है। फटाफट से अपनी बाइक को हमें लेकर जाना पड़ेगा फिनिशिंग लाइन पर और हमें अपग्रेड होना है दुनिया के सबसे खतरनाक गोकू में। Let's go. सामने मुझे और भी खतरनाक फैंस दिख रहे हैं, इनसे हमें बचना पड़ेगा। वो सामने यूएफओ किसने लगा दिया, इससे बच गए बच गए बच गए। और गाइस इन बॉक्सों से बचते बचाते हम लोग जाने वाले हैं फिनिशिंग लाइन पर और ये फैंस से बचाएंगे और फिर से बच गया। और गाइस आप देख सकते हो हमने ये चैलेंज यहां पर कंप्लीट कर दिया और हम वापस से आ चुके हैं आयरन मैन franklin के पास। इसका मतलब मैंने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया तो मुझे मिलने वाली है स्टिंग एनर्जी ड्रिंक।
ओए बहुत बढ़िया, तुमने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया, इसका मतलब ये स्टिंग एनर्जी ड्रिंक तुम्हारी हुई।
तो गाइस हमने ये चैलेंज कंप्लीट कर दिया, स्टिंग भी हमें मिल चुकी है। इसको पीने से मैं अपग्रेड होने वाला हूं दुनिया के सबसे खतरनाक गोकू में। तो चलो फटाफट से इसको पी लिया जाए। Thank you Iron Man Franklin Sting energy drink के लिए। फटाफट से इसको पी लेते हैं। थ्री टू वन और गाइस आप फाइनली देख सकते हो मैं यहाँ पर बन चुका हूँ दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू। ये तो सही में बहुत ही ज्यादा खतरनाक है। मैं कितना ज्यादा बड़ा और कितना ज्यादा पावरफुल हो चुका हूँ। मैंने आपको बोला था हम लोग दुनिया का सबसे खतरनाक गोकू बनकर रहेंगे और हम यहाँ पर बन भी चुके हैं। हम फटाफट से चलते हैं और गाइस अपनी गर्लफ्रेंड से मिलते हैं क्योंकि हम सबसे खतरनाक हो चुके हैं। तो गाइस अभी हम बीच पर वापस आ चुके हैं जहां पर हमारी गर्लफ्रेंड ने हमें बोला था एक खतरनाक पावरफुल गोकू बनने के लिए और फाइनली हम लोग बन चुके हैं।
मुझे नहीं लगता गोकू कभी वापस आएगा, तुम लोग बहुत खतरनाक हो।
अरे इधर तो देखो,
आ, ये, ये कौन है?
हा हा हा, तुमने मुझे बोला था दुनिया का सबसे पावरफुल गोकू बनने के लिए और मैं यहाँ पर बन चुका हूँ।
क्या गोकू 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 ऐसा कैसे हो सकता है?
ये कैसे हो सकता है?
अरे ये कैसे हो गया?
मैंने तो तुम सब लोगों को बोला ही था मैं अपग्रेड होकर रहूँगा दुनिया के सबसे खतरनाक गोकू में, और मैं अब अपग्रेड भी हो चुका हूँ। तो गाइस मैं तो बिल्कुल तैयार हूँ इन सबको पीटने के लिए।
अरे बेटा हम पिटने के लिए तैयार नहीं है।
वाह गोकू, तुम तो सही में बहुत खतरनाक हो गए। जैसा कि मैंने तुमको बोला था, मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड वापस से बनूँगी और तुमसे शादी भी करूँगी, और हाँ, साथ में इन तीनों को भी मार दो।
तो गाइस फटाफट से तीनों को खत्म कर दे जो कि हमसे पावरफुल कभी ना कभी तो थे, पर अभी फ़िलहाल हम लोग इनको मारने वाले हैं। हमारी पावर यहाँ पर बहुत खतरनाक है। इस खतरनाक सी लेजर की मदद से हमने इन लोगों को यहाँ पर खत्म कर दिया।
बहुत बढ़िया गोकू, बहुत बढ़िया। जल्दी जल्दी बताओ हमें शादी कब करनी है?
और गाइस इसी के साथ हमारी शादी भी यहाँ पर फिक्स होने वाली है। डेट आप लोग डिसाइड करो, जल्दी जल्दी comment करके शादी की डेट बता देना। और गाइस आज की वीडियो से इतना ही। अगर आपको आज वीडियो लाइक कर देना, चैनल पे नए तो सब्सक्राइब कर देना, बताना कैसी लगी वीडियो फटाफट से comment करके बता दो। और गाइस इंस्टाग्राम और डिस्कॉर्ड डिस्क्रिप्शन पे वहाँ पे जाके ज्वाइन फॉलो करना। और गाइस हम लोग मिलेंगे आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।